यस, यूट्यूब आपको खुद कह रहा है कि आप दूसरों के वीडियोस यूज करो। ट्रस्ट मी, आपको दूसरों के वीडियोस डाउनलोड करने हैं। दूसरों के वीडियोस जब आप डाउनलोड कर लोगे एंड उनको आप यूट्यूब पर अपलोड करके पैसा कमा सकते हो, आपके पास पैसा ही पैसा होगा। लेकिन उसके लिए आपके पास तरीका होना चाहिए, आपको अपलोड कैसे करना है, यूज कैसे करना है, जिससे कि आपका यूट्यूब चैनल डिलीट ना हो। बिकॉज यूट्यूब चैनल डिलीट करने में भी टाइम नहीं लगा, तो चुटकियों में यूट्यूब चैनल डिलीट कर देता है। तो इस वीडियो में आपको वही बताने वाला हूं कि कैसे आप दूसरों के वीडियोस यूज करके यूट्यूब पर अभी के टाइम में पैसा कमा सकते हो। यूट्यूब ने खुल्लम खुल्ला बोल दिया कि करो दूसरों के वीडियो यूज, बस आपको ये करना पड़ेगा जो मैं आपको बताने वाला हूं। करना कैसे है सब कुछ आपको इस वीडियो में बताऊंगा, बस आपको इतना सा काम करना है, वीडियो को पहले से ही लाइक कर देना है, चैनल पर पहली बार आए तो भाई सब्सक्राइब मारो यार, सब्सक्राइब किए बिना मत जाना, सब्सक्राइब कर दो चैनल को। बहुत सारे आइडियाज मैं आपको देने वाला हूं, शॉर्ट से रिलेटेड भी और लॉन्ग वीडियो से रिलेटेड भी, तो सब्सक्राइब कर दीजिए। अब चलते हैं मेन बात पर आते हैं कि आपको किस तरह का कंटेंट बनाना है, कैसे बनाना है, कैसे एडिटिंग करनी है, हर एक चीज मैं आपको सिखाऊंगा यार, हर एक चीज इस वाली वीडियो में। तो एक लाइक तो बनता है। तो अब आगे चलते हैं। यूट्यूब ने आपको क्या बोला है सबसे पहले उसके बारे में बात कर लेते हैं। यूट्यूब का कहना है कि आप दूसरों के वीडियोस को डाउनलोड करो। देखो भाई, हर किसी को आता है कि कैसे वीडियोस को डाउनलोड करना है। जब आप यूट्यूब के वीडियोस डाउनलोड कर लोगे उसके बाद आपको क्रिएटिविटी दिखानी है। अब ये क्रिएटिविटी कैसे दिखाई जाएगी, कैसे आप दिखा सकते हो, वो मैं आपको बताऊंगा, डोंट वरी, उसके लिए मैं हूं। यूट्यूब ने बोल दिया कि आपको बस क्रिएटिविटी दिखानी है। क्रिएटिविटी सब कुछ आप इस वीडियो में सीखोगे। अब देखो, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, एक यूट्यूब वीडियो को डाउनलोड करेंगे, उसके पीछे से वॉइस ओवर कर देंगे। वॉइस ओवर कैसे करेंगे, लाइक भाई ये एक यूट्यूब वीडियो हुआ, चलो मैं आपको गूगल क्रोम पे ओपन करके दिखा देता हूँ। अभी पीछे कैरी मिनाटी का वीडियो आ रहा है, तो क्या करेंगे लोग, कैरी मिनाटी के वीडियो को डाउनलोड कर लेंगे। वीडियो को डाउनलोड करने के बाद पीछे से वॉइस ओवर कर देंगे, कुछ कुछ पार्ट्स ले लेंगे। तो उससे क्या होगा, आपने अपलोड कर दिया, क्या क्रिएटिविटी दिखाई, बस आपने वॉइस ओवर कर दिया। कैरी मिनाटी का वीडियो लेकर आपने वॉइस ओवर किया, बस इतना सा काम कर दिया। लेकिन अगर आप यहां पे थोड़ा सा इंप्रूवमेंट कर देते हो, ट्रस्ट मी आप लाखों रुपए कमा सकते हो। इंप्रूवमेंट कैसे किया जाएगा उसके बारे में बताऊंगा। सबसे पहले तो मैं आपको कुछ चैनल्स दिखाता हूं यूट्यूब पर। यूट्यूब पर ये एक चैनल है साइटो करके, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा, या आप नाम देख लो, आप खुद विजिट कर लेना। तो अब मैं इसके वीडियोस पर आ चुका हूं, चलो भाई शॉर्ट वीडियो पर चलते हैं। तो ये बंदा क्या करता है, कुछ नहीं यार, वीडियो में कुछ नहीं होता ज्यादा। सबसे पहले तो मैं इसकी यहाँ से आवाज कम करता हूं और आप लोगों को वीडियो को प्ले करके दिखा देता हूं। ये देखो वीडियो में क्या करेगा, आप लोग खुद देखो यार ये वीडियो में करता क्या है।
कुछ इस तरीके से ये किया और उसके बाद मान लो कोई कोई एक्सपेरिमेंट करके दिखा रहा है, मैं यहाँ पे कोई एक्सपेरिमेंट कर रहा हूं, तो ये बंदा भी उसको ट्राई करके देखेगा कि ऐसा सच में होता है, क्योंकि बहुत सारे लोग फेक एक्सपेरिमेंट करते हैं, कुछ लोग रियल एक्सपेरिमेंट करते हैं। तो ये ट्राई करता है कि चलो मैं भी ट्राई करता हूं कि क्या ये सच में होता है। अब ये बंदा तो बिना वॉइस को वीडियो बना रहा है, पीछे म्यूजिक लगा रहा है। अब आप यहाँ पे अपनी साइड से क्या क्रिएटिविटी दिखा सकते हो, तो उसके लिए मैं आपको एक और चैनल पर लेकर चलता हूं। यूट्यूब पर ये छोटे से बच्चे का चैनल है, तो ये बंदा क्या कर रहा है, इसकी मैं वीडियो पर क्लिक करता हूं। तो यहाँ पे मैंने वीडियो पर क्लिक किया। अब इस वीडियो में क्रिएटिविटी दिखाई गई है, लाइक पीछे से वॉइस ओवर कर दिया। पहले तो यहाँ पे वीडियो चल रहा है, पीछे से वॉइस ओवर कर दिया। चलो मैं थोड़ी सी प्ले कर देता हूँ।
दोस्तों ये बंदा यूट्यूब पर एक वीडियो को देखता है जिसमें कि एक चम्मच में खोलते हुए पानी को डालो तो उसके अंदर की सारी गंदगी निकल जाती है, जिसके बाद आपकी तरह इस बंदे को भी इस वीडियो पे बिल्कुल यकीन नहीं होता और ये बंदा भी ये वीडियो रियल है या फेक है जानने के लिए।
तो देख रहे हो गाइस, कुछ इस तरीके से आपको क्रिएटिविटी दिखानी है। लाइक आप इस वाले चैनल से वीडियोस को उठाओगे, आपको यहाँ पे बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे जिसकी इस वीडियो पर 261 मिलियन व्यूज, 157 मिलियन व्यूज। तो आपको ऐसा वीडियो लेना है जिसपे कम व्यूज हो, बिकॉज वो तो ऑलरेडी लोगों के पास जा चुकी है। तो आपको यहां से कोई ऐसा वीडियो लेना है जिसपे कम व्यूज हो और अच्छी सी ये कुछ एक्टिविटी कर रहा हो। अब एक तो आपने अपनी वीडियो में क्या किया, पीछे से आपने सबसे पहले तो एक तो आपने वॉइस ओवर कर दिया। लाइक सबसे पहले आपने किया वॉइस ओवर। अब ये वॉइस ओवर कैसे किया जाता है इसके बारे में बात करेंगे। आपको सबसे पहले एक वीडियो को डाउनलोड करना है, पीछे से आवाज रिकॉर्ड करनी है। आवाज कैसे रिकॉर्ड की जाती है इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो में। तो एक तो आपने वॉइस ओवर कर दिया, सेकंड आपको वीडियो के ऊपर कैप्शन भी लिखना है। यस, आपको कैप्शन भी लिखना है। एंड एक मिस्टेक आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है, वीडियो में इस तरह के वर्ड्स यूज नहीं करने हैं कि ऐसे बंदे को तो जान से मार देना चाहिए, ऐसे बंदे को तो गला काट देना चाहिए, ऐसे बंदे को तो ये कर देना चाहिए। इस तरीके से अपनी वीडियो की स्टार्टिंग नहीं करनी है, अदरवाइज आपके यूट्यूब चैनल को डिलीट होने में टाइम नहीं लगेगा। ये बात मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं और मैं आपको ये बताता भी रहता हूं ताकि आप लोग मिस्टेक ना करो यार। तो अब आपकी वीडियो में हो चुकी है वैल्यू ऐड। क्या ऐड हुई? एक तो आपने वॉइस ओवर कर दिया, ऊपर से आपने कैप्शन लिख दिया। अब ये कैप्शन क्या होता है, आप शॉर्ट वीडियो देखते हो, ऊपर येलो पट्टी में लिखा हुआ होता है कि कोई भी एक लाइन लिख देते हैं, तो उस लाइन में भी कुछ गलत नहीं होना चाहिए। अगर आप गलत लिखोगे तो भी आप कम्युनिटी गाइडलाइन को वायलेट कर रहे हो, यूट्यूब आपके चैनल को उड़ा देगा। यूट्यूब ने क्लियरली ये बोला है कि आप दूसरे की वीडियो को डाउनलोड करके अपनी वीडियो में यूज करो, बट सामने वाले बंदे को यूनिक दिखना चाहिए, उसको वो वाली वाइब ही नहीं आनी चाहिए कि ये तो यार मैंने पहले भी देखा हुआ है, उसमें कुछ यूनिक दिखना चाहिए। वो कैसे दिखेगा?
आप क्रोमा की, क्रोमा का यूज करो, पीछे ग्रीन स्क्रीन लगाओ एंड अपना फोटो वहां पे ऐड करो। यूट्यूब ने एग्जांपल देकर भी बताया, और बहुत सारे क्रिएटर्स ऐसे हैं जो ग्रीन स्क्रीन का यूज करते हैं एंड आप इजीली ये एडिटिंग काइन मास्टर से कर सकते हो। मैं आपको एक सजेशन देना चाहता हूं, जब आप ग्रीन स्क्रीन का यूज करो थोड़ा लाइटिंग अच्छा होना चाहिए, अपना फेस बिल्कुल क्लियर दिखाओ, लाइटिंग अच्छा होना चाहिए, सब कुछ बढ़िया होना चाहिए, तभी कोई आपकी वीडियो को देखेगा। दूसरे से यूनिक लगना चाहिए। लाइक आपने कोई भी यूट्यूब से डाउनलोड किया, उसको डायरेक्ट आप वॉइस ओवर करके अपलोड कर रहे हो तो मजा नहीं आएगा यार। अपना थोड़ा सा फेस ऐड कर लो, एक तो कंटेंट एकदम मस्त हो जाएगा। जब आप Monetization के लिए अप्लाई करोगे तो आपका यूट्यूब चैनल बहुत जल्दी मोनेटाइज होकर भी आएगा। यूट्यूब पर ये एक चैनल है, मैं इन भाई का एक दो बार और एग्जांपल दे चुका हूं, अपना मोमेंटो करके इनका चैनल है। तो ये बंदा क्या करता है, किसी भी यूट्यूबर के साथ कोई कांड होता है या कोई अच्छी बात होती है, उनकी वीडियो को डाउनलोड करते हैं, देन क्रोमा का यूज करके अपना फोटो भी लगा दिया, मतलब खुद का वीडियो भी लगा दिया। अब ये वीडियो तो उस बंदे का हो गया ऊपर वाला, एंड बाकी अपना कंटेंट हो गया। तो इसको बोलते हैं क्रिएटिविटी। अब ये वीडियो एकदम यूनिक लग रहा है, तो आप लोग भी ट्राई करो एंड अपनी वीडियो में अगर आप अपना फेस शो करते हो तो इससे सिर्फ ये नहीं कि क्रिएटिविटी आपने ऐड कर दी, आपका भी फेस वैल्यू बनता है। समझ रहे हो ना? ये देखो आपका भी तो फेस वैल्यू बनना है, लोग आपको भी तो जानते हैं। अगर आप खाली पीछे से वॉइस ओवर करते रहोगे तो यार शायद आपका फेस वैल्यू नहीं बनेगा, फिर आपके सब्सक्राइबर इंक्रीज होते रहेंगे, व्यूज आपको मिल जाएंगे। तो फेस ऐड करोगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। ये इतना सा काम करने पर भाई आपको अगर एक लाख व्यूज पर भी एक डॉलर मिलता है, एक लाख, वैसे तो मैं बहुत ज्यादा बोल रहा हूँ, एक लाख व्यूज पर आपको एक डॉलर मिलता है तो भाई काफी है। समझ रहे हो क्यों? बिकॉज आप दूसरे का ही तो कंटेंट यूज कर रहे हो, बस थोड़ी सी अपनी क्रिएटिविटी दिखा रहे हो, तो इससे आपका भी फेस वैल्यू बन रहा है। अगर आप आने वाले टाइम में कोई अपना दूसरा चैनल अपलोड ओपन करते हो और वहां पे लॉन्ग वीडियोस अपलोड करते हो तो वो आपका चैनल गारंटेड चलेगा, बिकॉज आपका ऑलरेडी इस वाले चैनल से फेस वैल्यू बना हुआ है शॉर्ट चैनल से। तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि जैसे आपका शॉर्ट चैनल ग्रो होता रहता है या आने वाले टाइम में होगा, तो आपको उस टाइम एक लॉन्ग वीडियोस का भी चैनल बनाना चाहिए ताकि आपका भी फेस वैल्यू बने। एडिटिंग करने के लिए आपको दो तीन एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी। फर्स्ट एक तो हुआ आपका काइन मास्टर। देखो भाई एप्लीकेशन तो बहुत सारे हैं, एक तो काइन मास्टर हो गया, सेकंड वी एन हो गया, और भी बहुत सारे एप्लीकेशन है एडिटिंग के लिए, आप जिससे चाहो उससे कर सकते हो। अगर आपको ये सब लेटेस्ट वर्जन के साथ चाहिए तो triple W dot junnu ki tech dot com website पर जाकर आप डाउनलोड कर सकते हो। जितने भी शॉर्ट्स क्रिएटर हैं वो सारे के सारे लेटेस्ट एप्लीकेशन ही यूज करते हैं, तो आप जाकर डाउनलोड कर सकते हो। तो अगर आप प्लान कर रहे हो कुछ इस तरह के वीडियोस बनाने का जिसमें आपका भी फेस रहेगा, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप बैकग्राउंड में नॉन Copyright म्यूजिक यूज करें। अगर आप नॉन Copyright म्यूजिक यूज करोगे तो आपको रिवेन्यू शेयर नहीं करना पड़ेगा, पूरा का पूरा 45% आपको मिलेगा। आई होप आपको यहां तक अच्छे से समझ आ रहा होगा। तो अगर आपको एडिटिंग सीखना है प्रॉपर तरीके से तो भाई आप इस वाली वीडियो को देखो। इस वीडियो में मैंने आपको डिटेल में एडिटिंग सिखाया हुआ है कि कैसे एडिटिंग करते हैं काइनमास्टर से शॉर्ट्स चैनल के लिए। अगर आपके माइंड में अभी भी कोई क्वेश्चन है कमेंट जरूर करना भाई, मैं सभी को रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। बाकी चैनल पर आ गए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। मैं आपसे मिलता हूं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखें। बाय बाय।